हेलो दोस्तों, ये है yo drift DX electric scooter. ये लेड एसिड और लिथियम आयन दो बैटरी ऑप्शन के साथ आता है और आप देख रहे हैं yo drift DX lead acid battery का लो स्पीड मॉडल। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसके प्राइस, फीचर्स और माइलेज के बारे में। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट से। तो यहाँ पर आपको इसका जो वाइजर है वो डुअल कलर ऑप्शन में मिल जाता है, रेड और ब्लैक के कॉम्बिनेशन में, और नीचे आपको व्हाइट कलर की डीआरएल्स मिल जाती हैं और इसकी जो इंडिकेटर हैं वो आपको एलईडी के दिए गए हैं जो कि येलो कलर में मिल जाते हैं। और इसके एप्रेन के ऊपर आपको ग्लॉसी फिनिश मिल जाती है ब्लैक कलर के और रेड कलर के कॉम्बिनेशन के साथ। यहाँ पर आपको ईटी का लोगो मिल जाता है और इसके दूसरी साइड में आपको जो है यो ड्रिफ्ट का लोगो और नीचे की साइड में आपको डीएक्स का लोगो देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको इसकी हेडलैम्प की बात करें तो यहाँ पर आपको फुली एलईडी हेडलैम्प देखने को मिल जाती है और इसके दोनों साइड में भी आपको जो है एलईडी डीआरएल देखने को मिल जाती हैं जो कि इसके लुक को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव बना रही हैं, जैसा कि दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं। अब चलते हैं इसके नीचे की साइड में। तो यहाँ पर आपको इसका जो फ्रंट मडगार्ड है उसके ऊपर भी यो ड्रिफ्ट का लोगो मिल जाता है जो कि ग्लॉसी रेड फिनिश में दिया गया है। और यहाँ पर आपको डिस्क ब्रेक का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पर आपको जो है तीन डबल जीरो दस का टायर साइज़ दिया गया है। इसमें जो है ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। इसके मीटर कंसोल की बात करें तो फुली डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल दिया है। यहाँ पर बैटरी की रीडिंग और यहाँ पर turn signal indication light, speed of mode, यहाँ पर किलोमीटर पर आवर स्पीड और यहाँ पर किलोमीटर की रीडिंग देखने को मिल जाती है। और नीचे भी आपको जो है इंडिकेशन लाइट मिल जाती है जो कि इसके फीचर्स के हिसाब से दी गई हैं। इसकी हैंडल बार रोड पर यहाँ पर आपको जो है मेन हेडलाइट का स्विच, नीचे हॉर्न का स्विच और यहाँ पर आपको स्पीड मोड मिल जाता है। आप इसको कौन से मोड में चलाना चाहते हैं, जैसे कि एक दो तीन दिया गया है। और नीचे आपको मिल जाता है बैक करने का स्विच और यहाँ पर आपको low beam high beam switch, indicator का स्विच और दूसरी साइड भी हॉर्न का स्विच मिल जाता है। और यहाँ पर इसकी स्पीड को टेस्ट कर लेते हैं दोस्तों। तो मैं इसको जो है एक मोड में सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो पहले मोड में इसकी जो स्पीड है वो कितनी निकल कर आती है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। इसमें जो है 22 किलोमीटर पर आवर की स्पीड निकल के आई है पहले मोड में। अब मैं इसको दूसरे मोड में सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो दूसरे मोड में सिलेक्ट करने के बाद इसकी जो स्पीड है वो आपको 29 किलोमीटर पर आवर की मिल जाती है। अब मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ इसको तीसरे मोड में। तो यहाँ पर आपको 38 किलोमीटर पर आवर की स्पीड इसके मीटर में मिल जाती है। अगर इसको साइड प्रोफाइल की तरफ से देखें तो इसका जो लुक है वो काफ़ी अच्छा लग रहा है। यहाँ पर आपको सिल्वर और रेड कलर और ब्लैक का कॉम्बिनेशन मिल जाता है। यहाँ पर रियो ड्रिफ्ट और डीएक्स का स्टिकर दिया गया है और इसमें 160 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। और यहाँ पर आप इसके बॉडी पैनल को देख सकते हो जो कि ब्लैक मैट फिनिश में दिया गया है। यहाँ भी आपको डीएक्स यो ड्रिफ्ट का बड़ा सा लोगो मिल जाता है।
और इसके सस्पेंशन की बात करें तो इसमें जो है स्प्रिंग टाइप के सस्पेंशन मिल जाते हैं और पीछे भी आपको तीन डबल जीरो दस का टायर साइज मिल जाता है। और यहाँ पर आपको 130 mm की ड्रम ब्रेक मिल जाती है और यहाँ भी आपको थोड़ी सी बॉडी पैनल देखने को मिल जाता है। इसके ऊपर की साइड में चलें तो यहाँ से आप इसके ऊपर वाले व्यू को देख सकते हैं। इसके पीछे की साइड में आपको एक बड़ा सा बैक रेस्ट मिल जाता है जो कि क्रोम फिनिश के साथ दिया गया है। और यहाँ पर आपको इसके नीचे की साइड में मिल जाता है एक ग्रैब हैंडल जो कि ब्लैक मैट फिनिश के साथ मिल जाता है। और इसकी जो टेल लैंप है वो आपको बल्ब वाली मिल जाती है जो कि काफ़ी बड़ी दी गई है। और साइड में आपको इंडिकेटर मिल जाते हैं बल्ब वाले और नीचे आपको जो है मिल जाता है एक रिफ्लेक्टर। अब चलते हैं इसके दूसरी साइड में, तो यहाँ भी आपको yo drift dx का बड़ा सा लोगो देखने को मिल जाता है जो कि ग्राफिक्स के साथ दिया गया है रेड ब्लैक और वाइट के कॉम्बिनेशन में। और यहाँ भी आपको जो है सस्पेंशन मिल जाते हैं, यहाँ भी आपको बॉडी पैनल दिया गया है। और यहाँ पर आपको एक टायर हगर भी मिल जाता है। मोटर पावर की बात करें तो इसमें 250 वाट की BLDC वाटरप्रूफ मोटर दी गई है जो कि इसके व्हील के अंदर ही इंस्टॉल है। और यहाँ से आप इसके साइड प्रोफाइल को देख सकते हो। यहाँ पर साइड स्टैंड और मैन स्टैंड दिए गए हैं और यहाँ पर एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है। और इसकी जो बैटरी है वो नीचे की साइड में दी गई है। अब बात करते हैं इसकी सीट क्वालिटी की, तो यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी सीट क्वालिटी मिल जाती है। इसकी जो कुशनिंग है वो काफ़ी सॉफ्ट दी गई है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके बूट स्पेस की, तो यहाँ पर आपको काफ़ी बड़ा बूट स्पेस मिल जाता है। और यहाँ पर आपको साइड मिरर मिल जाते हैं इस बॉक्स के अंदर। और इसमें जो है मिल जाता है एक चार्जर जो कि इस स्कूटी को चार्ज करने के लिए, और इसमें आपको एक कैटलॉग बुक भी मिल जाती है। और यहाँ से आप इसके बूट स्पेस को देख सकते हो जो कि काफ़ी बड़ा दिया गया है। इसकी बैटरी की बात करें तो इसमें 60 वोल्ट की बैटरी दी गई है और जो कि 7 से 8 घंटे में फुली चार्ज हो जाती है। और एक बार चार्ज होने के बाद ये आपको 60 से 70 किलोमीटर का आसानी से माइलेज दे देती है एक फुली चार्ज करने के बाद। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो बैक रेस्ट है वो काफ़ी अच्छा दिया गया है। और इसकी लेग स्पेस एरिया की बात करें तो काफ़ी बड़ा लेग स्पेस एरिया मिल जाता है। और इसकी सीट के नीचे की साइड में एक चार्जिंग स्लॉट दिया गया है स्कूटी को चार्ज करने के लिए, जैसा कि मैंने अभी आपको इसका चार्जर दिखाया था। और यहाँ पर आपको जो है मैट मिल जाती है ब्लैक कलर की। और ये इसका जो सेक्शन है वो इसके चैसिस नंबर का है। और यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है सामान रखने के लिए। और यहाँ पर आपको एक कैरी हुक दिया गया है। और यहाँ पर आपको मोबाइल चार्जिंग पोर्ट की सुविधा मिल जाती है, आप अपने मोबाइल को चार्ज कर सकते हैं दोस्तों। अब जैसा कि दोस्तों यहाँ से आप इसके की पॉइंट को भी देख सकते हैं। तो दोस्तों मैं बात करूँ इसके yo drift dx के माइलेज की रेंज की, तो ये आपको जो है 7 से 8 घंटे में फुली चार्ज होता है और एक बार चार्ज होने के बाद ये 60 से 70 किलोमीटर पर चार्ज का माइलेज दे देता है। अब मैं बात करूँ इसके प्राइस की, तो दोस्तों अगर आप इसको लेड एसिड बैटरी में लेते हैं तो ये इकसठ हज़ार रुपये का है। अगर आप इसको लिथियम आयन बैटरी ऑप्शन के साथ लेते हैं तो ये सेवेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का है, छिहत्तर हज़ार रुपये का। और ये प्राइस मैंने आपको बताया है भूतनाथ मोटर Narayantala VIP road Kolkata showroom का। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप कोलकाता या आसपास से हैं तो नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा देना। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।